तो बेसिकली इसमें हम लोग क्या करने वाले हैं, सारा लाइन बाय लाइन हम चैप्टर को पढ़ेंगे और समझेंगे, जहाँ जरूरत पड़ेगी मैं डीप में भी समझा दूँगा, ठीक है। ये नहीं कि बस आपको हिंदी इंग्लिश से हिंदी समझाऊँगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर को। आगे बढ़ने से पहले बता दूं, जैसे इस, इस पर्टिकुलर लेक्चर में हम कोशिश करेंगे 3.1 से लेकर 3.4 तक कवर कर लें, राइट, कोशिश रहेगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो motion in straight line introduction पहला हमारा पोर्शन है, तो उसको पढ़ते हैं। Motion is a common to everything in this universe. Simple सी बात है, motion इस पूरी यूनिवर्स से बहुत कॉमन सी चीज़ है। We walk, we run and ride a bicycle, all are the motion, right. So even when we are sleeping, air moves into and out of our lungs, blood flows in arteries and veins. तो सिंपल सी बात है, जो हमारा सांस ले रहे हैं, लंग्स में एयर जा रही है अंदर बाहर, वो क्या है, वो भी एक तरह से एयर का motion है। ब्लड फ्लो कर रही है हमें आर्टरी वेन्स में, नसों में, वो भी क्या है, motion है ब्लड का, राइट। तो motion हर जगह देखने को मिलता है आपको। So we see leaves falling from the trees and water flowing down a dam. वही जो पत्तियाँ गिरती हैं पेड़ से, या कह लो जो पानी बहता है डैम से, डैम के नीचे, वो सारे के सारे सबका ही देखो पानी का motion हो रहा है, कहीं लीफ का motion हो रहा है, तो लीव्स का motion हो रहा है, तो देखने को मिलता है। Automobiles and planes carry people from one place to another place, right. Automobiles हो गए, जैसे कि हमारी ट्रक, बाइक, ट्रक बाइक, ये सब क्या है, ऑटोमोबाइल हो गए, बस हो गई। और वही प्लेन्स की बात की जाती है तो वो, वो भी क्या एक तरीके से motion करती है, एक जगह से दूसरी जगह लोगों को लेके जाती है। The earth rotates once every twenty four hour and revolves around the sun in a year. जो हमारा अर्थ है अपने मतलब कि अपनी एक्सिस के अबाउट रोटेट करता है चौबीस घंटे में एक बार, that means वो भी क्या एक तरह से motion है। और, और जो हमारा अर्थ है सन के अराउंड भी रिवॉल्व करता रहता है, एक साल में मतलब एक चक्कर पूरा कर लेता है, हमें पता है। The sun itself is in motion in the Milky Way, और सन खुद भी motion करता है अपने मिल्की वे में, which is again moving within its local group of galaxy. तो सिंपल सी बात, एक टाइप का गैलेक्सी है, तो लोकल ग्रुप गैलेक्सी में ये मूव करता रहता है अपना हमारा क्या सन, राइट। सिंपल सी बात, सारी चीज़ों को बस आपको बता रहा है motion कहाँ कहाँ है, तो हर जगह motion देखने को मिल रहा है पूरी यूनिवर्स में, ह्यूमन से लेकर ह्यूमन से लेकर नेचर कह लो, सन ले लो, अर्थ ले लो, हर कोई motion कर रहा है किसी न किसी तरीके से, राइट। इसीलिए चैप्टर पूरा बना है, पूरे motion को समझना है हमें।
Motion is a, अब motion क्या होता है थोड़ा बेसिक डेफिनेशन दे दिए। Motion is a change in position of a object with time. तो सिंपल सी बात है, किसी ऑब्जेक्ट का टाइम के साथ चेंज होना, मतलब किसी ऑब्जेक्ट का उसकी पोजीशन का, that means तो ऑब्जेक्ट की पोजीशन का टाइम के साथ चेंज होना क्या कहलाता है, motion कहलाता है। How does the position change with time, कैसे चेंज होता है टाइम के साथ पोजीशन, ये हमें देखना है इसमें। In this book, in this chapter we shall learn how to describe the motion. हम सीखेंगे कैसे motion को डिस्क्राइब किया जाता है। अभी करेक्टली डिफाइन नहीं है, ठीक है, बेसिक आइडिया आपको दे दिया पहली लाइन में, बट ऐसा नहीं है। For this we develop the concept of velocity and acceleration. इसके लिए हमें डेवलप करना पड़ेगा किसकी, वेलोसिटी की अंडरस्टैंडिंग और एक्सेलरेशन की। We shall confine ourselves to the study of motion of objects along a straight line known as rectilinear motion. तो बेसिकली हम अपने आप को एक कहाँ तक एक लिमिट रखेंगे इस चैप्टर में। बेसिकली देखा जाए तो हम जो भी motion होगा Straight Line motion होगा, कैसा सीधा motion होगा उसको अब देखने वाले हैं बेसिकली। और जब Straight Line motion होता है किसी बॉडी का तो हम कहते हैं वो, वो उसका motion कैसा है, रेक्टिलिनियर motion है। याद रखेंगे रेक्टिलिनियर motion मतलब Straight Line motion की बात हो रही है। For the case of rectilinear motion with uniform acceleration a set of simple equation can be obtained. तो रेक्टिलिनियर motion में अगर यूनिफॉर्म एक्सेलरेशन हो तो कुछ सिंपल इक्वेशन हम लोग देखेंगे यहाँ पे। Finally, to understand the relative nature of motion, we introduce concept of relative velocity. तो एक रिलेटिव एक होता है नेचर motion का देखने के लिए, जैसे कि हम दोनों एक दूसरे को क्रॉस कर रहे हैं तो एक तरह से motion तो हो रहा है बट रिलेटिव motion भी हो रहा है, तो उस वेलोसिटी की टर्म से समझने की कोशिश करेंगे। In our discussion we shall treat the objects in motion as a point object. तो बेसिकली इस चैप्टर में हम क्या करने वाले हैं, कोई भी ऑब्जेक्ट हो, जो कितना बड़ा आदमी हो, कितना बड़ा प्लेनेट हो, हम सबको सारे सारे जो भी ऑब्जेक्ट उसको पॉइंट मास मानेंगे, बोले तो पॉइंट की तरह कंसिडर करेंगे। इस चैप्टर में ध्यान देना है। जैसे मैं हूँ, भले ही मेरा साइज कितना बड़ा है, ठीक है, लेकिन अगर मैं motion कर रहा हूँ तो आप मुझे कैसे लेंगे, एज अ पॉइंट लेंगे। तो ये कहने का मतलब है, तो we will treat the objects in this motion as a point object, simple सी बात है। This approximation is valid so far as the size of object is much smaller than the distance it moves in a reasonable duration of time. अब इसका क्या मतलब है कि जो पॉइंट मास मान रहे हैं, जैसे मैंने कहा ना, मेरा जो अगर आप, अ, मुझे जो कंसिडर करोगे पॉइंट की तरह कंसिडर करोगे, वो कब कर पाएँगे जब मेरा motion, मतलब जि-, जितनी दूरी मुझे तय करनी है मान लो, है ना, motion के दौरान, वो बहुत ज़्यादा हो मेरे साइज से, मेरी हाइट से, है ना। जस्ट लाइक अगर मैं motion कर रहा हूँ दो किलोमीटर, राइट, दो किलोमीटर motion कर रहा हूँ, दो किलोमीटर दूरी जा रहा हूँ, तब मेरी हाइट अगर मान लो छः फीट है तो बहुत मेरे हिसाब से दो किलोमीटर के हिसाब से मेरी हाइट बहुत छोटी है, तब मुझे आप एज अ पॉइंट कंसिडर कर सकते हो, ये बात कहना चाह रहा है, राइट। ये चीज़ तभी वैलिड हम लोग मानते हैं। वैसे चैप्टर में पूरा पॉइंट मास की तरह ही मानेंगे, पॉइंट ऑब्जेक्ट मानेंगे बेसिकली, है ना। मेरे मुँह से बार बार मास निकल रहा है, बट वापस समझ में आएगा क्यों निकल रहा है, ठीक। तो कोई भी ऑब्जेक्ट होगा, अगर आपसे पूछा जाता है क्वेश्चन कि हम लोग physics में जब motion पढ़ते हैं तो ऑब्जेक्ट को एज अ पॉइंट क्यों लेते हैं, पॉइंट ऑब्जेक्ट क्यों लेते हैं, पॉइंट की तरह क्यों कंसिडर करते हैं। सिंपल सा कहना है कि जो motion कर रहा है, कह लो जो distance कवर कर रहा है वो काफ़ी ज़्यादा है उसके साइज के कंपैरिजन में, राइट, इसीलिए हम उसको पॉइंट की तरह कंसिडर करते हैं, ठीक है। In a good number of situations in real life the size of object can be neglected, they can be considered as a point like object without much error. तो बहुत ज़्यादा एरर नहीं आ-, आने वाला, राइट, जो भी हम कैलकुलेशन करेंगे, इसीलिए हम ले भी सकते हैं। अब नेक्स्ट लाइन में इंपॉर्टेंट बात कही जा रही है, in kinematics we study ways to describe the motion without going into the cause of motion. कहने का मतलब देखो, काइनेमेटिक्स एक ब्रांच होती है मैकेनिक्स की, है ना, मैकेनिक्स ब्रांच होती है। तो बेसिकली हम क्या करेंगे, काइनेमेटिक्स के अंदर एक मतलब कि जो हम पढ़ने वाले काइनेमेटिक्स पहले पढ़ेंगे, राइट। इस चैप्टर में काइनेमेटिक्स ही है। काइनेमेटिक्स का मतलब होता है कि जो भी motion हो रहा है तो हम motion को स्टडी करेंगे, motion किस वजह से आया है उस पर ध्यान नहीं देना अभी हमें। जैसे जस्ट लाइक कोई बॉडी मूव कर रही है, पहले रेस्ट में थी अब मूव कर रही है, रुकी थी अब मूव कर रही है, motion में है, हो सकता है उस पर फोर्स लगा हो, किसी ने फोर्स लगाया हो तब वो मूव कर रही है। तो किसने क्या फोर्स लगाया हमें उससे मतलब नहीं है, उसने फोर्स लगाया होगा उसकी वजह से कुछ स्पीड आई, वेलोसिटी आई, एक्सेलरेशन आया होगा, तो हमें उस पर ध्यान देना है। समझ में आ रहा है? तो हमें कॉज पे ध्यान नहीं देना है motion के। जस्ट लाइक मैं बात करूँ, कॉज पे ध्यान नहीं देना है, motion पे ध्यान देना है। That means कि उसके पास वेलोसिटी क्या है, एक्सेलरेशन क्या है, displacement क्या है, distance क्या है, इस, इस सब पे ध्यान देना है, ठीक है। फोर्स पे, कॉज पे ध्यान नहीं देना है। What causes motion described in this chapter, next chapter forms the subject matter of chapter. मतलब वही इस चैप्टर हम लोग काइनेमेटिक्स की बात करेंगे, मतलब हम लोग motion, motion की बात करेंगे, motion के कॉज की बात नहीं करेंगे, ये कहने का मतलब है। तो काइनेमेटिक्स का मतलब क्या होता है याद रखिएगा कि हम सिर्फ काइनेमेटिक्स का मतलब हम motion की स्टडी करेंगे और motion के कॉज की स्टडी नहीं करेंगे, ठीक। ओके, now next पे चलते हैं, position, path length and displacement की बात करेंगे। Earlier you have learn that the motion is change in position of a object with time. Simple सी बात है, पहले डेफिनेशन में देखी motion क्या होता है, जैसे हम पहले जान चुके हैं कि motion change in position with respect to time होता है, right. In order to specify the position we need to use a reference point and set of axis. तो किसी की पोजीशन को स्पेसिफाई करने के लिए हमारे पास कोई एक रेफरेंस पॉइंट होना चाहिए और set and set of axis होना चाहिए। अब इसका क्या मतलब है, जैसे कि <clears throat> अगर आपको ध्यान हो मैथमेटिक्स में ये वाई एक्सिस होता है, ये एक्स एक्सिस होता है। अगर मैं, मैं कह देता हूँ कोई ऑब्जेक्ट यहाँ पे खड़ा है, यहाँ पे खड़ा है, तो हम क्या कहते हैं एक्स दूरी पे खड़ा है, जैसे एक्स इक्वल टू फाइव पे खड़ा हुआ है, तो का-, कैसे कह पाते थे? ओरिजिन की वजह से। ये क्या हमारे जैसे ज़ीरो ज़ीरो हुआ करता था, याद आ रहा है, ज़ीरो ज़ीरो। तो इससे हम लोग यहाँ से कंपैरिजन करते थे कि यहाँ से कितना दूरी पे है, एक्स पे या वाई पे, इन दोनों के बीच में। तो इसी को हम क्या बोल सकते हैं, यहाँ पे क्या है रेफरेंस पॉइंट है, राइट। और ये सेट ऑफ एक्सिस क्या है जहाँ पे ये क्या करते हैं, यहाँ पे इंटरसेक्ट करते हैं। इसकी बात करेंगे। It is convenient to choose a rectangular coordinate system consisting of three mutual perpendicular axis. तो वही कह रहा है लेबल्ड एक्स वाई जेड, तो कन्वीनियंट होगा जो हमें रेफरेंस निकालना है, रेफरेंस पॉइंट लेना है, तो तीन एक्स वाई जेड को हमें कंसिडर करना पड़ेगा। The point of intersection of this axis is called origin. वही तीनों एक्सिस का जो इंटरसेक्शन पॉइंट होगा उसको ऑरिजिन कहेंगे। और ये, अ, काम करेगा एज ए रेफरेंस पॉइंट का, रेफरेंस पॉइंट का काम करेगा। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? जैसे हम लोग कोऑर्डिनेट नहीं दिया करते थे एक्स वाई जेड, जैसे कि ये वाई हो गया, ये मान लीजिए ये एक्स हो गया, ये वाई हो गया, मान लो जेड कुछ पेन पेपर के ऐसे होगा, जेड होगा। तो कोई ऑब्जेक्ट कहीं होगा मान लो यहाँ स्पेस में, तो उसका कोऑर्डिनेट क्या हो सकता है एक्स वाई जेड, है ना। That means कि रेफरेंस पॉइंट के कंपैरिजन में कहाँ पे है, हम इसकी पोजीशन देखेंगे, है ना। तो बेसिकली ये कोऑर्डिनेट पोजीशन बताएँगे आपको। Coordinates X Y Z of a object describe the position of the object with respect to its coordinate system. Coordinate system X Y Z की बात की जा रही है। To measure the time we position a clock in this system, this coordinate system along with clock constitutes a frame of reference. अब इसका मतलब क्या होगा, देखिए तो यहाँ पर दो वर्ड है बेटा, एक क्या है रेफरेंस पॉइंट हो गया, दूसरा क्या फ्रेम ऑफ रेफरेंस। दोनों में डिफरेंस क्या है, पहली बात समझ लीजिए कि कोई भी ऑब्जेक्ट की पोजीशन आपको बतानी है, क्या सिर्फ पोजीशन बतानी कहाँ पे खड़ा हुआ है, टाइम के बारे में नहीं बात करेंगे, सिर्फ पोजीशन बतानी है कि वो कहाँ पे खड़ा है। तो हम लोग जैसे यहाँ पे ऑरिजिन से दे-, देखते थे, ऑरिजिन से देखते थे, तो सिर्फ पोजीशन बतानी हो विथ रिस्पेक्ट टू ऑरिजिन कह लो या कोऑर्डिनेट सिस्टम कह लो, तो तब हम कहेंगे कि इसका रेफरेंस पॉइंट हो गया ये, ठीक है। ऑरिजिन क्या होगा, रेफरेंस पॉइंट हो गया। बट पोजीशन के अलावा टाइम के साथ पोजीशन में क्या चेंज हो रहा है, क्या टाइम के साथ पोजीशन में क्या चेंज हो रहा है वो हम देखेंगे रेफरेंस पॉइंट से या ऑरिजिन से देखेंगे, तो उसको क्या बोलेंगे हम लोग, क्या बोलेंगे, फ्रेम ऑफ रेफरेंस बोलेंगे। तो इसमें पोजीशन तो बता रहे हो बट टाइम के हिसाब से बता रहे हो, ये भी आ गया, टाइम, टाइम को भी देखना पड़ रहा है आपको, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा इन दोनों में क्या डिफरेंस है, यहाँ बताया जा रहा है। Okay, now next, If one or more coordinates of an object change with time, we say that object in in, in motion. तो क्या कहने क्या मतलब है, अगर कोई ऑब्जेक्ट एक या दो, एक से ज़्यादा कोऑर्डिनेट के अलोंग अपनी पोजीशन को चेंज कर रहा है टाइम के साथ, तो हम कहेंगे इसका motion हो रहा है, ठीक है। कम से कम एक कोऑर्डिनेट के अलोंग तो चेंज होना चाहिए, सिंपल सी बात है पोजीशन को, ये कहने का मतलब है। Otherwise the object is said to be at rest with respect to frame of reference. तो अगर वो अपनी पोजीशन नहीं चेंज करेगा मिनिमम एक, एक कोऑर्डिनेट के अलोंग, तो सिंपल सी बात है वो रेस्ट पे होगा, सिंपल सी बात ये कहने का मतलब है। Okay, the choice of a set of axis in a frame of reference depends upon the situation. तो आपको चॉइस लेनी है एक्सिस के, तो आपके फ्रेम ऑफ रेफरेंस पे डिपेंड करता है किस सिचुएशन में लेनी है। आप एक्स ले रहे हो, वाई ले रहे हो, अब आप ओरिजिन कहाँ ले रहे हो, आप पे डिपेंड करता है। देखो थोड़ी चीज़ें धीरे धीरे समझ में आएगी आपको, एकदम से नहीं आएँगी, right. For example, for describing motion in one dimension, देखो motion को डिस्क्राइब करना वन डायमेंशन, वन डायमेंशन मतलब एक्स एक्सिस मान लो या वाई के एक्सिस अलॉन्ग मान लो, सिर्फ वन एक्सिस के along, right. We need only one axis to describe the motion in two और three dimension, we need, uh, set of two और थ्री एक्सिस। सिंपल सी बात है, अगर एक्स में करना है तो एक एक्सिस की जरूरत है, एक्स वाई में करना है तो दो की जरूरत है, एक्स वाई जेड के जेड, जेड में आपको किसी की पोजीशन दिखानी है तो तीनों की जरूरत है, एक्स वाई जेड की जरूरत है, ये कहने का मतलब है। Description of an event depends on frame of reference chosen for description. मतलब कोई भी इवेंट को आपको दिखाना बोले तो रेस्ट हो रहा है, कोई बॉडी motion में है कि रेस्ट में है, तो वो रेफरेंस पॉइंट जो आप चूज करोगे उसके डिस्क्रिप्शन में डिपेंड करेगा। तो सारी बातें घुमा फिरा के वही कही जा रही है जो हमने बात की अभी, है ना। For example we say that a car is moving on a road. अब देखो इवेंट पे डिपेंड करेगा कि उसका फ्रेम ऑफ रेफरेंस क्या है, है ना। देखो एक इमेजिन करिए कोई कार है, मैं थोड़ा सा यहाँ बना लेता हूँ, देखिए कार है, इस बात को समझिएगा। मान लेते हैं ये, ये रोड है और ये कार है मान लो। अब देखो कार ऐसे मूव कर रही है, राइट। अब देखो इस लाइन के कहने का मतलब, when we say that the car is moving on the road, तो कार मूव कर रही है, सिंपल सी बात है। इसका मतलब क्या है कि जैसे आप कार के आगे या पीछे खड़े हो मान लो, है ना, ये मान लो ये आगे ही खड़े हो, आप सामने खड़े हो और सामने से कार आ रही है। अब देखो आपको कार, कार motion में दिखाई देगी, मूव करती हुई दिखाई देगी। क्यों? क्योंकि आप रोड पे खड़े हो और आप क्या हो, फ्रेम ऑफ रेफरेंस हो। सुनिएगा मेरी बात, आप खुद फ्रेम ऑफ रेफरेंस हो, तो आपके हिसाब से जो कार आ रही है इसकी पोजीशन चेंज हो रही होगी टाइम के साथ, है कि नहीं, राइट। वहीं दूसरी की एक ये बात होगी, तो आपके हिसाब से क्या है, कार फ्रेम ऑफ रेफरेंस के हिसाब से मूव कर रही होगी, तो आप क्या होगे इस पोजीशन में, आप क्या होगा, फ्रेम ऑफ रेफरेंस आप हो गए, ठीक है।
आप रोड पर खड़े हो तो आपके हिसाब से इसकी पोजीशन चेंज हो रही है तो आपके हिसाब से motion में होगा, राइट। अब यही बात कर रहा है, when you say that car is moving on the road you are describing the car with respect to a frame of reference attached to you और टू द ग्राउंड। सिंपल सी बात, आप ग्राउंड पर खड़े हो तो उसके हिसाब से बात करोगे। But if the, uh, but with respect to frame of reference attached to a person sitting in the car. अब फ्रेम ऑफ रेफरेंस अगर मान लिया आपने कोई बंदा कार के अंदर बैठा हुआ है, उसके हिसाब से देख लिया आपने, <clears throat> उसके हिसाब से फ्रेम ऑफ रेफरेंस बोल दिया, शायद बन नहीं रहा होगा यहाँ पे, यहाँ बनाता हूँ, उसके हिसाब से फ्रेम ऑफ रेफरेंस की बात कर ली तो उसके हिसाब से कार मूव कर रही होगी कि नहीं कर रही होगी, सोचिएगा। कोई पर्सन, जैसे कि कोई पर्सन यहाँ बैठा हुआ है, कोई कार चला रहा है दूसरा, मतलब ए, ए बैठा हुआ है, बी कार चला रहा है, राइट। तो अब मैं बी की बात करता हूँ, देखो बी, बी कार में बैठा है तो जो बाहर खड़ा है तो उसको बी मूव करता हुआ दिखाई देगा, motion में दिखाई देगा क्योंकि पोजीशन चेंज हो रही है, बट एक हिसाब से बी मूव करता हुआ नहीं दिखाई देगा। क्यों? क्योंकि अभी क्या हो गया, बी फ्रेम ऑफ रेफरेंस हो गया, इसके हिसाब से एक हिसाब से बी की पोजीशन नहीं चेंज हो रही होगी, तो एक हिसाब से क्या होगा, ये रेस्ट में होगा, राइट, एक हिसाब से ये रेस्ट में होगा, बट जो बंदा बाहर खड़ा या जो रोड पे खड़ा है उसके हिसाब से motion में होगा। तो ये कहना चाह रहे हैं कि कोई ऑब्जेक्ट motion में है, रेस्ट में है, ये फ्रेम ऑफ रेफरेंस पे डिपेंड करता है। फ्रेम ऑफ, जैसे कि बाहर खड़े हो तो आपका फ्रेम ऑफ रेफरेंस बाहर का हो गया, आपके हिसाब से कार मूव कर रही होगी, उसमें लोग बैठे मूव कर रहे होंगे, बट कार के अंदर कोई बैठा हुआ है, एक बंदा दूसरे बंदे को देखेगा तो एक बंदा क्या होगा, खुद ही फ्रेम ऑफ रेफरेंस हो गया, तो दूसरा बंदा उसको मूव करता हुआ नहीं दिखाई देगा। क्यों? क्योंकि पोजीशन चेंज नहीं हो रही, that means कि रेस्ट में होगा, ये बात कहना चाहता है, ठीक है। काफ़ी टाइम लेके बताया मैंने, तो समझ लीजिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये। तो frame of reference basically decide करता है कि कोई ऑब्जेक्ट मूव कर रहा है कि रेस्ट में है, राइट, motion में है कि रेस्ट में है। To describe the motion along a straight line we can choose an axis, say x axis, so that it coincide with the path of the object. अगर कोई वन डी में मतलब Straight Line में मूव कर रहा है तो हम किसी एक एक्सिस के अलोंग उसके motion को देख सकते हैं, right. We, uh, uh, we then measure the position of the object with reference to convenient chosen origin. जैसे एक्स के अलोंग कोई चल रहा है, है ना, एक्स के अलोंग कोई चल रहा है, जैसे, जैसे यहाँ पे देख लो, है ना, कि we measure the position of object with reference to, uh, with reference to a conveniently chosen origin C one. तो ये क्या देखो यहाँ पे इसमें क्या Straight Line में कोई चल रहा है तो ये ओरिजिन मान लिया है, है ना, क्या मान लिया है, ये ओरिजिन मान लिया है। अब देखिएगा, ठीक, और position to right of O is taken positive, तो जो ओ के राइट जाएँगे तो जो हम पोजीशन मानेंगे ये पॉजिटिव है, और लेफ्ट को ओ के लेफ्ट जाएँगे तो उसको नेगेटिव मानेंगे पोजीशन को, okay, and left to left of O negative, right. Following this convention the position coordinates of P and Q, देखो P के एंड P ये रहा और Q के कोऑर्डिनेट्स कितना हो जाएँगे R, P के देखो ये क्या हमारा ओरिजिन ये है, तो P की बात की जाए तो P यहाँ से कितना 360, that is plus 360 हो गया, क्योंकि हमें, हमने ओरिजिन से राइट की तरफ ले रखा है 360, तो 360 हो गया P का, Q का कितना हो गया 240 हो गया, दिखाई दे रहा है आपको ये 240 हो गया प्लस का Q का, right. Similarly position coordinate of R, अब देखो R ये है, ये ओरिजिन हमने इधर माना था, इधर क्या है लेफ्ट में जा रहा है ओरिजिन से और उसको नेगेटिव माना था, तो O की पोजीशन को कैसे दिखा पाएँगे हम लोग, माइनस वन ट्वेंटी, देख रहे हो। तो जो पोजीशन यहाँ क्या है रेफरेंस पे डिपेंड कर रही है, ओरिजिन पे डिपेंड कर रही है, ठीक। अब हम बात करते हैं, इतनी बात समझ में आ गई होगी कि, कि कोई भी पोजीशन को देखने के लिए क्या कर सकते हैं हम लोग, ओरिजिन ले सकते हैं, या motion को देखने के लिए आपको ओरिजिन या फ्रेम ऑफ रेफरेंस लेना पड़ेगा, राइट। पाथ लेंथ की बात आ गई, path consider, consider the motion of a car along a straight line, we choose a x axis such that it coincides with the path of car's motion and origin of axis as, as the point where the car started moving, that is car moving x0 at t is equal to 0, 3.1, 3.1 ही क्या है देखो, ओके। तो देखो इसी पे ही इन्होंने क्या मान लिया, उसको हटा देता हूँ, ये बात तो समझ में आ गई होगी। जैसे ये एक्स एक्सिस है, कार मूव करी Straight Line में, तो मतलब कि एक्स पे मान लेते हैं मूव कर रही है कार हमारी, है ना। क्या बोला जा रहा है समझिएगा, एक्स जीरो टी कार कहाँ पे, कार वाज एट, वो कार कहाँ पे बोला जा रहा है, car was at T, X equal to zero at T zero पे। इसका मतलब क्या है, कार शुरुआत कर रही है बेटा यहाँ से, है ना, कार यहाँ से स्टार्ट कर रही है, यहाँ पे एक्स की वैल्यू ज़ीरो है और टी ज़ीरो, देखो अब physics में आ गए हो तो टी ज़ीरो कोई बोले मतलब कि आपने ऑब्जर्वेशन स्टार्ट की है, राइट, ऑब्जर्वेशन स्टार्ट की है देखना, right. Let P, uh, Q R represent the position of car at different instants of time. मतलब पी क्यू आर क्या है, कार यहाँ स्टार्ट हुई है तो पी क्यू और आर, मतलब कार ऐसे मूव करती हुई ऐसे गई होगी, फिर वापस आई होगी, फिर ऐसे गई होगी कुछ टाइम पर इंस्टेंट पे, है ना, तो ऐसे जा सकती है, ठीक। Consider two cases of motion. In first case आपको दो केसेस लेने हैं motion के। In first case the car moves from O to P, तो पहले केस में क्या है, ओ टू पी जाएगी, O to P, right, O से पी जा रही है फर्स्ट केस में बेटा, फर्स्ट केस में फिर क्या बोल रहा है, फर्स्ट केस में ओ टू पी जाएगी, then distance move by the car is O P three sixty metre हो गया। तो ओ टू पी जा रही है फर्स्ट केस में, ओ टू पी, तो ओ से क्यू गई होगी और फिर पी गई होगी। तो कितना इसने distance ट्रेवल किया, distance की बात कर रहे हैं, distance, राइट। तो distance इसका कितना हो गया, थ्री सिक्सटी हो गया, दिखाई दे रहा होगा आपको। ओके, नाउ तो distance is called, the distance is called the path of length trans, traversed by the car. मतलब कि सिंपल से distance की डेफिनेशन देना चाह रहा है। distance क्या होता है, distance is the path of the length, right. जो भी कार ने क्या किया, distance ट्रेवल, इस देखो ये सिंपल सी बात है, इस पाथ के थ्रू होता हुआ गया ओ से पी। अब ये क्या है, एक तरह से पाथ है। अब इस पाथ की जो लेंथ होगी बेटा, है ना, इस पाथ की जो लेंथ होगी वही क्या होती है, आपकी distance होती है, राइट। तो यही बोला जा रहा है distance क्या होती है, distance is the path of the length, right. मैं कहूँगा total path of the length बोलूँ ज़्यादा बेटर रहेगा, ठीक। In second case the car moves O to P and then moves to moves back to P to Q, मतलब ओ टू पी जाएगी और पी टू क्यू आएगी। सेकेंड केस में क्या बोला जा रहा है, ओ टू पी जाएगी और पी टू क्यू वापस आएगी, ओ टू पी और पी टू क्यू। तो अब इस पर बताइए, यहाँ से गई, इसको मैं थोड़ा सा हटा देता हूँ पहले वाले केस को। अब ओ टू पी गई पहली बार, फिर पी टू क्यू आई, तो मतलब इस पाथ के थ्रू गई पी तक, फिर वापस आई। That means कि इसने टोटल कितना distance कवर किया होगा, total length of the path लेना है आपको, है ना। तो पहले 360 कवर किया होगा, पहले ओ टू पी और पी टू क्यू में कितना गई होगी, देखो ये कितना हो जाएगा डिफरेंस, आ, ये हो जाएगा 120, राइट, 120 हो जाएगा। That means कि जो distance आएगा 360 और 120, that is a zero eight four, four eighty आएगा। तो इसने distance कितनी कवर की होगी, 480 कवर की होगी, राइट। यही इस कहना चाह रहा होगा बाद में, कहाँ गया, तो ये देखो 480 इसने कवर की है ना। तो पाथ, अब देखो सिंपल सी बात है, path is a, path length is a scalar quantity, a quantity that has a magnitude only, no direction. कहना क्या चाह रहा है, जो path of length that is जो distance है, क्या ये हमने क्या निकाली distance, और distance देखो distance क्या होता है, कहना चाह रहा है distance क्या होता है, distance, distance एक स्केलर क्वांटिटी होती है। क्या होती है, स्केलर क्वांटिटी होती है। अब स्केलर क्वांटिटी का मतलब क्या होता है बेटा, ऐसी क्वांटिटी, जैसे distance एक क्वांटिटी है, तो ऐसी क्वांटिटी जिसका मैग्नीट्यूड हो, राइट, मैग्नीट्यूड हो बट डायरेक्शन ना हो, नो डायरेक्शन, उसको हम स्केलर क्वांटिटी कहते हैं। तो distance क्या है, स्केलर क्वांटिटी है। क्यों? क्योंकि देखिए हम लोग देखो लेफ्ट टू राइट गए, हमने distance पॉजिटिव ली, फिर राइट टू लेफ्ट आए, हमने तब भी पॉजिटिव लिया, तो that means कि डायरेक्शन से कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, राइट, समझ में आ रहा है नहीं आ रहा है? इसलिए क्या है, ये स्केलर क्वांटिटी है। तो याद रखिएगा distance क्या होता है, स्केलर क्वांटिटी होता है, ठीक है। Okay, now we will talk about the displacement. और displacement बता दूं, distance टू स्केलर था, आपको पहले बता दूं ये क्या होता है, वेक्टर क्वांटिटी होता है बेटा। वेक्टर क्वांटिटी होने का मतलब इसके पास मैग्नीट्यूड भी होगा। अब मैग्नीट्यूड क्या होता है, जो वैल्यू है बेटा, है ना, जो कोई भी वैल्यू है मैग्नीट्यूड होता है, प्लस डायरेक्शन भी होती है इसके पास, है ना। पहले बता दे रहा हूँ, बाकी इसमें कुछ भी बताइए आपको, ठीक है। मैं इसको थोड़ा सा हटा देता हूँ इन सबको। हम्म, ओके, now displacement की बात करते हैं। It is useful to define the another quantity displacement as change in position. Let x1 x2 be the position of an object at time t1 t2। क्या हम मान लेते हैं दो पोजीशन है x1 x2 t1 t2 time पे, then its displacement denoted by del x। अब ये क्या है, देखो कभी भी आपको physics में ये क्या है, ट्रायंगल की तरह दिखाई देगा, उसको डेल पढ़ते हैं, क्या बोलते हैं, डेल्टा वैसा होता है, फुल फॉर्म डेल्टा होता है, बट इसको पढ़ेंगे डेल। और ये क्या दिखाता है आपको, डेल डिफरेंस दिखाता है। क्या दिखाता है, डिफरेंस। जैसे इनिशियल और फाइनल में क्या डिफरेंस होगा वो दिखाता है ना। तो डेल एक्स का मतलब क्या हो जाएगा, difference in position x one x two, है ना, मतलब एक तरह से पोजीशन में डिफरेंस है in D T D T time. तो then its displacement denoted by the del x in time D T, T two minus T one, right, is given by the difference between initial and final position. क्या बोल रहा है, जो डेल एक्स होता है ये डिफरेंस होता है between the final, sorry final और इनिशियल पोजीशन का, राइट। तो ये एक्स टू मतलब फाइनल पोजीशन, एक्स वन मतलब इनिशियल पोजीशन, ठीक है, ओके। और डेल के बारे में बता रहा था मैं, एक डेल्टा होता है, डिफरेंस दिखाता है बेसिकली, है ना। Now if, if x two, x two मतलब फाइनल पोजीशन, अगर फाइनल पोजीशन ज़्यादा है इनिशियल पोजीशन से तो आपका क्या होगा, ये सिंपल सी बात है, डेल एक्स बोले तो displacement क्या होगा, पॉजिटिव होगा। वहीं अगर फाइनल पोजीशन कम है इनिशियल से तो वो नेगेटिव होगा। That means कि displacement देखो यहाँ पे पॉजिटिव नेगेटिव कुछ भी हो सकता है, that means कि ये स्केलर क्वांटिटी नहीं है, वेक्टर है।
Displacement हैज़ अ बोथ, मैंने बताया था आपको, मैग्नीट्यूड एंड डायरेक्शन। तो displacement क्या होता है, जिसके पास मैग्नीट्यूड हो और डायरेक्शन दोनों हो, ठीक है। Such quantities represented by the vectors, vector से दिखाते हैं इसको, वेक्टर कहते भी और दिखाते भी हैं। बताता हूँ वेक्टर का मतलब, जैसे कि मैं बताऊँ, जैसे कि जो वेलोसिटी होता है बेटा वो वेक्टर क्वांटिटी होता है, हम आगे सीखेंगे। तो उसके ऊपर ऐसे एरो लगा देंगे तो ये वेक्टर हो गया, समझ में नहीं आ रहा है। किसी, किसी क्वांटिटी के ऊपर अगर आप वेक्टर ऐसे लगा दोगे एरो, उसको वेक्टर बोला जाता है, तो वेक्टर क्वांटिटी हो गया, ठीक। तो यही बोला जा रहा है such quantities represent by the vectors. You will read about the vectors in next chapter. अगले चैप्टर हम लोग पढ़ेंगे। Presently we are, we are dealing with the motion along a straight line. अभी हम क्या कर रहे हैं, हम डील कर रहे हैं motion along the straight line. और Straight Line को हम लोग क्या बोलते थे, रेक्टिलिनियर motion. याद आ रहा है कि नहीं आ रहा है, राइट। तो इस सेक्शन में हम वन डी से डील करने वाले हैं। अब देखो वन डी मतलब वन डायमेंशन की बात कर रहा हूँ। In one dimension motion there are only two direction, forward and backward. दो ही डायरेक्शन लेंगे, मतलब कि वन डी में क्या होता है, वन डायमेंशन में क्या होता है, या तो फॉरवर्ड जाओगे या तो बैकवर्ड जाओगे, या फिर अपवर्ड जाओगे या फिर डाउनवर्ड जाओगे, दो ही हो सकता है, राइट। तो ऑब्जेक्ट ऐसे ही मूव करेगा in these two direction easily can be, और ये या तो आगे जाएगा या तो पीछे जाएगा या तो ऊपर जाएगा या तो नीचे जाएगा। तो इसको इजीली हम लोग स्पेसिफाई कर सकते हैं पॉजिटिव और नेगेटिव साइन के अकॉर्डिंग। मतलब मान लो कोई वेक्टर क्वांटिटी है, जस्ट लाइक के आगे राइट जा रहा है तो उसको पॉजिटिव ले, ले सकते हैं और लेफ्ट जाएगा उसको नेगेटिव दिखा सकते हैं, ठीक है। जैसे यहाँ पे बोल के रखा है, for example displacement of a car in moving from O to P is 360 हो गया। कैसे, देखो कोई कार मूव कर रही है, अब देखो displacement के टर्म्स में बात करेंगे, ठीक है। हमने पहले distance के टर्म में बात की थी, थोड़ा इसको हटा देता हूँ मैं, एक सेकंड लगेगा मुझे। अभी हम क्या डील कर रहे हैं बेटा, displacement से डील कर रहे हैं। और displacement क्या होता है, वेक्टर क्वांटिटी होता है, मतलब कि आप लेफ्ट और राइट जाने पे पोजीशन के तो उससे फर्क पड़ने वाला है distance और displacement में, राइट, और displacement में सॉरी। देखिए क्या लिखा है यहाँ पे, अगर अब देखो जैसे आप ओ टू पी जाते हैं, ठीक है, देखिए ओ टू पी जाते हैं, हमने पहले ही देखो ये हमारा ओरिजिन माना हुआ है, ओ टू पी जाएँगे तो ये पॉजिटिव जा रहे हैं तो हम लिखेंगे प्लस थ्री सिक्सटी, राइट। लेकिन ये राइट जाएँगे तो हम पॉजिटिव लेते हैं, हमने मान रखा है, है ना, लेकिन लेफ्ट जाएँगे तो वही नेगेटिव हो जाएगा। मतलब कि अगर पी टू क्यू जाऊँ मैं, क्या सॉरी पी टू क्यू जाऊँ तो यहाँ से यहाँ कितना आ जाएगा, देखो डिफरेंस कितना था 120 का था, लेकिन ये माइनस वन ट्वेंटी लेंगे displacement में 120, मतलब कि पी टू क्यू गया तो आपने माइनस वन ट्वेंटी कवर किया, इसका मतलब क्या डायरेक्शन चेंज कर ली, सिंपल सी बात है, है ना।
distance में क्या था, 360 किया था प्लस 120 किया था। distance में क्या था कि दोनों को ऐड करते थे, हमें साइन से कोई लेना देना नहीं था, बस पॉजिटिव रखते थे हमेशा। बट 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 displacement में क्या करेंगे हम लोग बेटा, जब डायरेक्शन चेंज होगी तो साइन भी चेंज हो जाएगा। अब किसको आपने पॉजिटिव मान रखा है, किसको नेगेटिव मान रखा है, वो आप पे डिपेंड करता है, राइट। तो मैं आपसे डायरेक्टली अगर अब कहूँ इस केस में displacement क्या होगा, सुनिएगा मेरी बात को, displacement क्या होगा अगर ऑब्जेक्ट ओ टू पी जाता है, फिर पी से वापस क्यू वापस आ जाता है। That means कि सिंपल सी बात है, ओ टू पी गया तो 360 पॉजिटिव का उसने कवर किया, ओके, और पी टू क्यू किया तो वो नेगेटिव डायरेक्शन जो होगा नेगेटिव हो गया। तो अगर नेट देखा जाए दोनों को ऐड करेंगे, ये नेगेटिव का पॉजिटिव, तो कितना हो जाएगा 0 4 2, 240 अल्टीमेटली इसने displacement कवर किया। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? तो ये चीज़ लिखी हुई है, displacement has a magnitude 360 and is directed in positive x direction. मैंने बोला ना 360 पॉजिटिव एक्स डायरेक्शन में जा रहा है by sign plus. Similarly displacement of the car from P to Q that is 240। देखो अब देखो displacement, देखो यहाँ से displacement देखा गया पहली बार और फिर यहाँ से देखा गया फाइनली, है ना। तो इसने कितना देखो इस केस में क्या था, इस केस में पी टू क्यू में अगर मैं पी टू क्यू निकालूँ डेल एक्स बोले displacement, तो फाइनल माइनस इनिशियल होता था, याद आ रहा है कि नहीं आ रहा है इनिशियल। तो फाइनल कितना है 240, इनिशियल कितना हो गया यहाँ पे इस केस में 360, तो कितना आ गया अल्टीमेटली माइनस वन ट्वेंटी आ गया कि नहीं आ गया। तो वही बात है, इस तरीके से आपको डायरेक्शन का भी पता चल गया और कैलकुलेट कैसे करेंगे, राइट। अब क्या बोला जाए, जो माइनस वन ट्वेंटी आया है, the negative sign indicates the direction of displacement and thus it is not necessary to use the vector notation for discussing the motion of objects in one dimension. देखो वन डायमेंशन जो भी चीज़ आ रही है सिर्फ एक डायमेंशन में motion हो रहा है, सीधा एक Straight Line का लॉन्ग हो रहा है, तो जरूर नहीं है आप वेक्टर उसकी तरह दिखाएँगे। नॉर्मली आप अलजेब्रिक टर्म में दिखा सकते हैं, बट उसको कैलकुलेट करके दिखाएँगे, नेगेटिव पॉजिटिव आ रहा है, वो अंडरस्टूड हो जाएगा कि हाँ नेगेटिव आ रहा है तो अपोजिट डायरेक्शन में कुछ हो रहा है, है ना। Okay, now the magnitude of displacement may or may not be equal to the path length traversed by the object. मतलब क्या है, देखो जो डिस्प्लेस, देखो इस केस में देखो ध्यान से, इस केस में है ना, अगर मैं बात करूं, देखो हम कंपेयर कर रहे हैं distance का और displacement का, ठीक है, displacement का। अब ध्यान से देखिएगा यहाँ पे, अगर मैं ओ टू पी की बात करूँ, ओ टू पी है ना, ओ टू पी की बात करूँ तो सबसे बात देखो आपको एक चीज़ समझना पड़ेगा बेटा यहाँ पे कि ओ टू पी की बात करूँ तो देखो distance कितना है इस केस में, O two P three sixty है कि नहीं, और ओ टू पी में ही displacement देखेंगे कितना हो जाएगा, थ्री सिक्सटी हुआ कि नहीं हुआ। तो इस केस में क्या है, distance और displacement क्या है, सेम है। लेकिन मैं आपसे यही बात कहूँ, सुनिएगा मेरी बात, पूरी जर्नी की बात करता हूँ, ओ टू पी गया और पी टू, इसको मैं थोड़ा सा अलग कर देता हूँ, एक मिनट रुकेंगे, आ, एक, एक, एक मिनट, एक मिनट, ओके। अब मैं यही बात को थोड़ा अलग तरीके से कहता हूँ। अब जर्नी क्या है, अब जर्नी चेंज कर देते हैं, ओ टू पी, पी और पी टू क्यू, राइट। अब इस केस में हम बात करते हैं बेटा किसकी, distance कितना हो जाएगा, अभी हमने देखा था कितना फोर एट्टी आया था कि नहीं आया था, distance फोर एट्टी आया था। वहीं displacement पूरी जर्नी के लिए कितना हो गया था, टू फोर्टी आया था, याद आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ये देखो। तो इस केस में देखो पहले वाले केस में क्या है, दोनों बराबर थे, बट इस केस में क्या है, displacement छोटा है किससे, distance से। तो that means कहने का मतलब है, इस चीज़ को ध्यान से याद कर लो, चाहे लिख लो कहीं पे भी, जो displacement होता है बेटा, है ना, displacement क्या, displacement less than equal to distance होता है। अब क्या मतलब, क्योंकि distance के बराबर भी हो सकता है और distance से छोटा भी हो सकता है, कभी भी displacement distance से बड़ा नहीं होगा, ये बात याद रखिएगा। उसको मैं थोड़ा अलग तरीके से हाईलाइट कर देता हूँ, ब्लैक से क्या अपने पास, ये इस बात को ध्यान देना है, यहाँ से समझ में आ रहा होगा आपको, है ना। तो वही बात यहाँ लिखी हुई है, थोड़ा अलग तरीके से ये लोग लिखते हैं, मैंने पहले बता दिया। Magnitude of displacement may or may not be equal to the path length transverse by an object. Path length transfer by an object का मतलब distance की बात कर रहा है, ठीक है। तो मैंने आपको बता दिया कि displacement जरूरी नहीं कि उसके, उसके बराबर हो, उससे कम भी हो सकता है, ठीक है, ये बात बोली गई है। अब ये एग्जाम्पल देंगे भाई साहब, आप पढ़ लेना इसको। For example for a motion of car, वही मैंने जो बात बताई वही बोला गया। From O to P the path length 360 and the displacement 360, positive में दोनों थे। In this case the magnitude of a magnitude of displacement 360 equal to the path length 360. Path length की बात हो रही है, मतलब distance की बात कर रहे हैं। But consider the motion of car from O to P and back to Q. वही चीज़ मैंने आपको बताई। In this case the total path, मतलब जो पाथ लेंथ होगी 360 प्लस 120 दैट इज 480 हो जाएगी। बट displacement क्या होगा, 240 माइनस, पहले, पहले के लिए क्या हो जाएगा, 240 माइनस ये जीरो क्यों कर रखा है, अच्छा वहाँ के लिए ना 240 हो जाएगा फाइनली, है ना, उन्होंने डायरेक्टली कैलकुलेट कर दिया है। Thus the magnitude of displacement is that, that is, that is 240 is not equal to the path length. तो वही बात बोली जा रही है जो मैंने आपको बताई है, है ना, इसको। Now the magnitude of a of the displacement for a course of motion may be, अब क्या बोला जा रहा है, magnitude of displacement for a course of motion may be zero but the corresponding path length is, uh, path length is not zero. कहने का मतलब देखिए मेरी बात समझिएगा, अगर मैं कहूँ, इसको थोड़ा हटा देता हूँ, समझ में आएगा, ये बात तो समझ में आ गई होगा आप लोगों को, है ना, इसको हटा देता हूँ मैं। अब ध्यान सुनिएगा मेरी बात को, ये कहना क्या जा रहा है, अगर कोई जर्नी में, है ना, मतलब देखो displacement आपका जीरो हो सकता है किसी जर्नी में, अगर जर्नी हुई है तो displacement जीरो हो सकता है, but path length that is आपका distance कभी जीरो नहीं हो सकता। जैसे मैं बात करता हूँ बेटा, अगर मैं ओ से गया पी पे, क्या ओ से गया पी पे और अगेन पी से वापस आ गया ओ पे, क्या मैंने बोला ओ टू पी गया, पी से बैक आ गया ओ पे, तो मैं आपसे कहूँ distance मैंने कितना कवर किया या पाथ लेंथ कितना कवर किया, तो आप क्या बोलेंगे, आप 360 ओ टू पी गए और 360 आप पी टू ओ आए, दैट इज 720, है कि नहीं। लेकिन इसी सेम केस में बहूँ मैं आपसे कहूँ कि displacement कितना मैंने किया, displacement मैंने कितना किया, मैं गया, ध्यान सुनिएगा मेरी बात, इसको थोड़ा सा, मैं गया O to P that is plus 360, ये सुनो, और वापस आया पी से, मैंने क्या किया, अब उल्टा चल रहा हूँ, देखो displacement क्या होता है, वेक्टर क्वांटिटी होता है, तो ओ टू पी मतलब ओ से राइट जाएँगे तो पॉजिटिव लेंगे और ओ के अपोजिट आएँगे तो ये नेगेटिव हो जाएगा, दैट इज 360 हो गया, और 360 पॉजिटिव और नेगेटिव कितना हो जाएगा, जीरो। समझ में आ रहा है क्या रहा है? तो देखो इस केस में क्या हुआ, distance तो जीरो नहीं हुआ बट displacement जीरो हो गया है। तो यही बात कहना चाह रहा है कि displacement हमारा ज़ीरो, सो displacement हमारा ज़ीरो हो सकता है, बट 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 distance या पाथ लेंथ क्या होता है, ज़ीरो नहीं हो सकता किसी भी पाथ में अगर उसने motion किया, राइट। ये बोला जा रहा है। For example if the car moves from O to P and then returns to O, final position coincide with the initial position, the displacement is zero. However the path length of journey, वही मैंने जो बताया वही सब लिखा हुआ है, ठीक है, आप देख लेना उसको। Now motion of an object can be represented by the position time graph as shown, you have already learned about it. तो जब motion किसी बॉडी का दिखाना हो, किसी ऑब्जेक्ट का दिखाना है, तो उसको पोजीशन टाइम ग्राफ से दिखा सकते हैं, मतलब कितने टाइम में उसने कितनी पोजीशन चेंज की या नहीं की, है ना। सच अ ग्राफ, तो जैसे यहाँ पर देख लो ये क्या है, एक्स क्या है, ये आपको दिखा रहा है बेटा, पोजीशन दिखा रहा है और ये टाइम दिखा रहा है। एक्स एक्सिस पे हम लोग ले रहे हैं टाइम, वाई एक्सिस पे ले रहे हैं हम लोग, ये एक्स लिखा है बट ये पोजीशन के लिए लिखा होता है दिखाने के लिए, है ना। वाई एक्सिस पे हमारा पोजीशन है। अब बीच में क्या ऐसे जा रहा है, ये ग्राफ है, मतलब क्या है ये, ये Straight Line जा रहा है, इसका मतलब इक्वल टाइम में इक्वल distance आप कवर कर रहे हो, इक्वल टाइम में इक्वल distance कवर कर रहे हो, इक्वल टाइम में इक्वल distance कवर कर रहे हो आप, है ना, ये दिखाना चाह रहा है। तो हम motion को इससे दिखा सकते हैं, ठीक है। इसको हटा देता हूँ, ये काम लगेगा हमें शायद, इसलिए। ओके नाउ तो इसने बोला है motion can be represented, जाइएगा। Such a graph is powerful tool to represent and analyze the different aspect of motion. तो ग्राफ्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं क्योंकि मतलब एक तरह से पावरफुल टूल की तरह होते हैं, जो इनको देख, ये इनसे ना हम बहुत सारे एनालिसिस कर सकते हैं, राइट, motion के बारे में, किसी ऑब्जेक्ट के motion के बारे में बहुत सारे हम एनालिसिस कर सकते हैं। ओके, वो for motion along a straight line से x, only x coordinate varies with time and we have a x graph. कहने का मतलब है अगर आपका जो motion हो रहा है एक्स एक्सिस के अलोंग हो रहा है तो टाइम के साथ एक्स में कितना चेंज हो रहा है उसको एक्स ग्राफ से दिखा सकते हैं, जैसे वो पोजीशन टाइम ग्राफ मैंने बोला वही चीज़। <coughs> Let us first consider the simple case in which an object is stationary. तो पहले देखो, पहले केस में क्या कह रहे हैं, हम मानते हैं कि कोई ऑब्जेक्ट है रुका हुआ, स्टेशनरी है, बोले तो स्टेशनरी है। Let us consider the simple case in which an object is stationary. Stationary का मतलब वो खड़ा हुआ है, समझ में आ नहीं आ रहा है। Let's say example के तौर पे एक car standing still x equal to forty, मतलब कि एक्स इक्वल टू फोर्टी पे खड़ा हुआ तो उसकी पोजीशन कैसे दिखाएँगे पोजीशन टाइम ग्राफ पे। तो ये देख रहे हो, ये पोजीशन और ये टाइम दिखा रहा है। तो देखो पोजीशन बोले तो अब देखो टाइम के साथ वो रुका हुआ है तो ये क्या हो गया, उसकी इनिशियल पोजीशन हो गई एक्स तो इक्वल टू फोर्टी, मतलब फोर्टी पे खड़ा हुआ है ना, सिंपल सी बात है। जैसे कोई कार से दूर आप खड़े हो, चालीस मिनट मीटर की दूरी पे है, आप वहीं खड़े रहो, कार वहीं रुकी हुई है, है ना, तो आप तो कार मूव नहीं कर रही है टाइम के साथ, तो क्या होगा, ये पोजीशन उसकी चेंज नहीं होगी। तो ये क्या दिखा रहा है, पोजीशन टाइम ग्राफ दिखा रहा है, कोई भी कोई कार है चालीस मीटर की दूरी पे रेस्ट पे है, राइट, that means ये रेस्ट का ग्राफ है। ओके, क्लियर बात। Okay, now now if an object moving along a straight line covers equal distance in equal interval of time, it is it is said to be uniform motion. अब देखो दो बातें हैं कि कोई ऑब्जेक्ट है इक्वल distance ट्रेवल कर रही है इक्वल टाइम में, राइट, इक्वल distance को जैसे कि देखो एक सेकेंड मान लेते हैं, दो सेकंड हो गया, तीन सेकंड हो गया, तो मान लो एक सेकंड के अंदर ये एक मीटर कवर करे, ये मीटर है, फिर दो, दो एक नेक्स्ट एक सेकंड के अंदर फिर से एक मीटर कवर करेगी, दैट इज टोटल टू हो गया। ऐसे ही नेक्स्ट थर्ड सेकंड के अंदर एक मीटर और कवर करेगी, टोटल इसने कवर कर लिया कितना, तीन मीटर। तो इक्वल देखो इक्वल टाइम में इक्वल distance की क्या है, distance कितना है, गैप कितना है वन मीटर का, और कितना टाइम का गैप है वन सेकेंड का, है ना। तो देखो हर एक में वन सेकेंड का गैप है तो वन मीटर ही चली है, वन सेकेंड का गैप है वन मीटर चली है। यहाँ देख लो वन सेकेंड का गैप है तो वन मीटर चली है। तो जब ऐसा motion जिसमें कि कोई भी बॉडी इक्वल distance ट्रेवल करे इक्वल टाइम में, राइट, ऐसे motion को हम लोग क्या बोलते हैं बेटा, यूनिफॉर्म motion बोलते हैं। क्या बोलते हैं, यूनिफॉर्म motion बोलते हैं, राइट। और इसको दूसरे तरीके से कह सकते हैं, यूनिफॉर्म motion मतलब कांस्टेंट वेलोसिटी। अभी आपको समझाऊंगा वेलोसिटी क्या होता है, लेकिन समझ लीजिए कांस्टेंट वेलोसिटी का ग्राफ है बेसिकली, यूनिफॉर्म motion या कांस्टेंट वेलोसिटी का ग्राफ है ये, ठीक है। तो अब से याद रखना ये क्या आपका कांस्टेंट motion हो रहा है, कांस्टेंट motion मतलब equal distance and equal time, okay. तो आई होप यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। अब आगे चलते हैं। अब देखो यहाँ पे क्या हो रहा है, ये भी देखो टाइम है और ये क्या है, पोजीशन है, लेकिन इसमें क्या है, ये ग्राफ देखो ये नीचे रहे है ना, ये ऐसे आ जा रहा है, तो क्या equal distance equal equal distance cover कर रहा है इक्वल टाइम में। देखो यहाँ पे देखो ध्यान से, देखो दो सेकंड में तो लगभग ना के बराबर distance इसने पोजीशन distance कवर किया, या कलो पोजीशन चेंज हुई। फिर छः सेकंड के बाद थोड़ा distance आया इतना, आठ सेकंड के बाद इतना आया, दस सेकंड के बाद कुछ ज़्यादा ही आ गया, बारह सेकंड के बाद और ज़्यादा आ गया है। तो कोई equal distance in equal time नहीं हो रहा है, है ना, इक्वल distance से इक्वल टाइम में कवर नहीं कर पा रहा है। तो ये motion तो है, राइट, motion तो हो रहा है इसका, बट ये क्या है, नॉन यूनिफॉर्म है। जैसे पहला वाला क्या था, नॉन यूनिफॉर्म motion हो रहा है बॉडी का, ठीक है, ये यूनिफॉर्म motion हो रहा है। और पहले वाला क्या था, जब Straight Line आ रही थी तो ये क्या है, यूनिफॉर्म motion था, ठीक है। तो ध्यान देंगे इस बात पे। नाउ नाउ लेट अस, वही चीज़ मैंने जो बोली है वही है, बोलेगा ये, है ना। Let us consider the motion of a car that start from rest at time t equal to zero from origin O, right, origin O चलता है, and picks up speed t till t equal to ten second, दस सेकेंड तक अपनी स्पीड पिक करता है ना, and thereafter moves with uniform speed till eighteen second. अब देखो ये एक सिनेरियो का बनाने की कोशिश कर रहा है कि कोई कार है जो पहले दस सेकेंड, देखो पहले दस सेकेंड अपनी स्पीड को पिक करता है, मतलब अपनी स्पीड बढ़ाता है, उसके बाद दस सेकेंड के बाद अपनी स्पीड को यूनिफॉर्म रखता है अठारह सेकेंड के लिए। Then the brakes are applied and the car stops t equal to twenty second and x equal to two ninety six metre time. Okay okay, तो ये कहना क्या चाह रहा है बेटा कि कोई भी कार है, मान लो start t equal to zero पर स्टार्ट होती है, राइट, ऑरिजिन से, तो दस सेकंड तक अपनी स्पीड को बढ़ाता है, दस सेकंड तक अपनी जो स्पीड है, राइट, स्पीड को बढ़ाता है दस सेकंड तक, और दस सेकंड के बाद दस सेकंड से लेकर अट्ठारह सेकंड तक स्पीड को नहीं बढ़ाता, सेम स्पीड से चलता है, जो बढ़ी थी ना दस सेकंड पे, तो सेम स्पीड से चलता रहता है। उसके बाद अट्ठारह सेकंड के बाद फिर ब्रेक लगाता है, ब्रेक लगाने से क्या होगा, स्पीड कम हो जाएगी। फिर क्या करता है, स्पीड को ब्रेक लगाने का मतलब स्पीड कम हो जाएगी, डाउन हो जाएगी, और कब तक हो जा, कितनी देर तक लगाता है, टी इक्वल टू ट्वेंटी, मतलब बीस सेकेंड, अगले दो सेकंड तक लगाता है और गाड़ी रुक जाती है, है ना, गाड़ी रुक जाती है। तो वो तो टोटल उसने जो distance कवर किया है, right, stops at a okay, और इतने distance के बाद रुक जाता है। तो पोजीशन टाइम ग्राफ इसका बताना है आपको, है ना, जो बना हुआ है फिगर थ्री पॉइंट थ्री में। थ्री पॉइंट थ्री का है अपना, थ्री पॉइंट थ्री का है भाई, ये रहा, ये बोल रहे हैं, ठीक है। तो कोई भी यूनिफॉर्म नहीं है। देखो पहले दस सेकंड तक अपनी स्पीड को बढ़ाया, फिर क्या बोल रहे हैं, अब देखो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं, दस सेकंड तक, है ना। अब देखो नोटिस करिएगा यहाँ पे, देखो पूरा जो इसकी पूरी जर्नी बेटा ना, पूरी जर्नी तो इसकी यूनिफॉर्म नहीं है, बट दस सेकंड के बाद ध्यान नोटिस करना, दस सेकंड से लेकर अठारह सेकंड, नोटिस आ रहा है आपको? तो देखो 10 सेकंड से लेकर ये एकदम Straight Line लगभग है, देख रहे, दिखाई, देखने में आ रहा है, ये Straight Line है। तो ये यूनिफॉर्म यहाँ पे motion है, टोटल ओवरऑल देखो यूनिफॉर्म नहीं है, बट ये जो पोर्शन है ये पोर्शन यूनिफॉर्म है क्योंकि Straight Line जा रहा है। तो कभी भी Straight Line होगी तो पोजीशन टाइम ग्राफ कभी भी Straight Line, देखो इस पोर्शन के लिए Straight Line है, ध्यान से देखिएगा, मैं फिर से दिखा रहा हूँ आपको मैं कैसा हो गया। देखो इस 10 सेकंड के बाद 10 सेकंड से लेकर 18 सेकंड के आसपास देखिए एकदम Straight Line दिखाई दे रहा है आपको, है ना, Straight Line दिखा रहा है। तो ये क्या यूनिफॉर्म है, बट ओवरऑल यूनिफॉर्म नहीं है। यहाँ पे भी यूनिफॉर्म नहीं है, इसके बाद भी यूनिफॉर्म नहीं है, क्योंकि देखो Straight Line नहीं है ये। जहाँ भी Straight Line नहीं दिखाई देता कर्व ना, पोजीशन टाइम ग्राफ, तो समझ लीजिए कि वो नॉन यूनिफॉर्म है। तो ये ग्राफ दिखाना चाह रहा है, ओके। <clears throat> तो ये चीज़ थी। तो अब हम चलते हैं नेक्स्ट सेक्शन की तरफ। थोड़ा सा मैं देख लेता हूँ कितना टाइम का हो गया, ऐसा ना हो कि बहुत ज़्यादा टाइम का हो जाए। हम्म, पता नहीं चले कितना टाइम का हो गया भाई, पता नहीं चल रहा क्या, इक्यावन मिनट हो गया। तो चलो इसको आज यहीं पे रोकते हैं, अगली बार सेक्शन। तो काफ़ी डिटेल में मैंने बात की है, तो उसको देखेंगे तो आपको अच्छा लगेगा। तो मैंने बोला था 3.4 तक लेके जाएंगे, बट 3.2 तक ही करते हैं आज, नहीं तो अदरवाइज़ आपके लिए ज़्यादा हो जाएगा। तो इसको यहीं रोक देते हैं, मैंने बहुत डिटेल में किया है इसलिए आपको ऐसा लग रहा है, है ना। तो चलिए इसको यहीं पर रोक देते हैं, बाकी फिर, आ, 3.3। अब मेन क्या देखो आपका ये क्या था, स्टार्टिंग से इंट्रोडक्शन था और आपके बेसिक स्ट्रॉन्ग करना था, इसलिए इतना टाइम लगा, बाकी आगे टाइम नहीं लगने वाला है ना, इन सब में ज़्यादा टाइम नहीं लगने वाला, जल्दी फटाफट इसको ख़त्म कर लेंगे। तो 3.2 तक रखते हैं आज, एंड then दो लेक्चर और लगेंगे मुझे लगता है ना, 2 से 3 लेक्चर छोटे छोटे, राइट, आधे आधे घंटे के लेंगे वो लोग, आधे घंटे के लेंगे, काम चल जाएगा, 2 या 3 लेक्चर तो आपका कंप्लीट हो जाएगा। देखो कितना मुश्किल तो नहीं होता, बट बहुत ही डिटेल्ड हमने स्टडी की है, राइट। चलिए कोई नहीं, आगे स्टार्ट करेंगे। तो हमारा अभी आज क्या कंप्लीट हो पाया, यहाँ तक कंप्लीट हो पाया, बाकी ये बच गया। देखो ये सब ज़्यादा लंबे नहीं है, है ना, बहुत लंबे नहीं है। तो I believe that आपको ये चीज़ थोड़ी अच्छी लगी होंगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहे हैं, आप चाहते हैं ऐसी वीडियो मैं बनाता रहूँ, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब तो ज़रूर कर लें भाई साहब, और शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। तो thank you.